यहां आपको गोर्दी मीडिया का अंफिल्टर सच दिखाया जाता है। तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन के घंटी बजा दें तो पहले तो ज़रा देखें कि भक्तों को वट्सेप युनिवर्स्टी के द्वारा कैसे उल्टा फुल्टा ग्यान दिया जाता है और जब भक्त ऐसी चीजे देखते हैं तो वो खुशी से पागलो उठते हैं क्योंकि उनके भोले दिमाग में यही चलता है कि सारी दुनिया उन्ही के आसपास घूमती है तो इस पेज ने डाला है कि जो यहुदी धर्म है वो राजपूतों से निकला हुआ धर्म है और हमें अकंड भारत में हमारे यहुदी भाईयों के साथ फिर से एक होने का मौका मिलेगा अरे भाई जो पहले भारत में तुम्हारे भाई हैं उनको तो प्यार से रख लो कल को यहुदी भाईयों को बुला कर आतकवादी कहते फिरोगे और अगली तस्वीर है जहांगीर पूरी की और इस तस्वीर में दोनों व्यक्ति का बिलकुल एक जैसा ही जुर्म है और ये दोनों ही व्यक्ति कानून की नजरों में गलत होने चाहिए चाहे वो आतमरक्षा के लिए हो या मुस्लिमों को मारने के लिए पर क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि इन दोनों में एक व्यक्ति के उपर ही कानून करवाई करेगा और इन दोनों में इसे वो व्यक्ति कौन होगा जी हाँ बिल्कुछ सही सोचा दूसरे व्यक्ति को तो बीजेपी वाले आने वाले इलेक्शन में अपनी पार्टी की और स टिकेट देखर खड़ा कर देंगे वोटों के लिए अगला क्लिप देखकर बहुत ही सुकून मिलता है क्योंकि ये जहन में संतुष्टी होती है कि ऐसे भी पत्रकार हैं हमारे भारत में जो इस बेपाकी से गुंडों से प्रशन पूछ सकते है और उनका मूँ तोरजवार दे सकते हैं देखे कैसे इस पत्रकार ने इस वक्ती की बोलती बंद करवा दी श्री राम के नारे के नाम पर कैसे कह सकते हैं कि जिसको इंदोस्तान में रहना होगा कि आप I'm for a क्वाइब करोड़ों लोग ऐसे हैं जो किसी और धर्म को मानते कोई भॉइब धर्मानता है कोई जैन धर्मानता है हां वे रहने वादा देखती हिंदू है अजिराम बोलना ही हो क्यों कि इसके कानून तो ऐसा नहीं कहता समीदान तो नहीं घॉक्तर अपने बढ़ा कि तथे करें कि कौन हिंदुस्तान में रही है कौननें यह बाद से लुक्तु डिकूविशलने आहे जा रहा था और जिस तरह से माहौल खराब करने की फिर से दुबारा कोशी सो रही थी उस पे जब सवाल किया जा रहा है लोगों से बात चित की जा रही है दिल्ली पुलिस भी यहां मौजूद है दिल्ली पुलिस की मौजूदगी में यह सब कुछ हो रहा है दिल्ली पुलिस आईए अगले क्लिप में हम देखेंगे हमारी अंजना उमूदी का पाकिस्तान से प्रेम इनको कोई क्यों नहीं कहता कि अगर पाकिस्तान से इतना प्रेम है तो पाकिस्तान क्यों नहीं चली जाती और देखे इस क्लिप में महतरमा को कितनी चिंता है हमारे पडोसियों की वह भगवान ऐसे पडोसी हर किसी को दे कर दूंगा मैं उसको जो है वो बिस्क्राइब कर दूंगा आपको इम्रान खान का इगो तो आपकी पकड़ में आगया चलिए उनके आखरी देन ही सही इम्रान खान जब से पावर में है पाकिस्तान के अंदर डबल डिजिट इंफलेशन है महंगाई आसमान तक चूगई तक कमर चीमा साहब दो दिन पहले तक मैं आपको गिनाती थी आज वही आप गिना रहे हैं मैं आपको बताती इंफलेशन रेट कैसे डबल हो चुका है GDP कैसे ओंदे मुग गिरी हुई है कैसे पाकिस्तान का रुपया डॉलर के मुकाबले 50-30 दी 50-30 आप सोचिए क्या गुर्ब यही नहीं अभी और सुनिए अज़े तिंगे आप भी मुझे बताइए डॉलर के मुकाबले आज पाकिस्तान का रुपया कहां खड़ा है चल ठीक है मैं टामा टामा तक प्यास की कीमते बनाने के लिए नहीं आया हूँ सकता में यह तो आपकी पार्टी के नेता के बयान है आप देखें पाकिस्तान का कैसे बेरा घर्श किया है उन्हें ने आप बताएंगे ना कि पाकिस्तान का रुपया डॉलर से मुकाबले चारánt पैसे ज今日 गिरा हूए कंगे ऑब ऑगा पर एफाखशकिन डेट कहां अश्मान पर एफान लृट है आप बताएंगे यह चितना इ वीडियो वीडियो ये वीडियो जो आपने देखा ये रुड़की का है आप हमें इतनी सी बात बताएं कि कौन सा भगवान कहता है कि आप मस्जिदों के सामने ऐसे शस्तर लेकर जाएं और ऐसी हरकते करें ये है वीडियो जहांगीर पूरी में जो शांती पूर्ण जैनती का जिलूस निकाला जा रहा था देखिए जरा कितने शांती पूर्वक तरीके से हमारे जंगी भाई और उनका साथ देता हुआ हमारा परशासन पत्राव कर रहा है कर दो कर दो कर दो और ये जो वीडियो है ये है हमारे असली भारत की तस्वीर देखिए जब राम नम्मी पर यात्रा निकाली जा रही थी फुल जोर शोर से डीजे चल रहा था पर जब मस्जिद के सामने आये तो डीजे वाले भाई और बाकी भाईयों ने अपना संगीत बंद करवा दिया अगले क्लिप्स में हम थोड़ा देखेंगे कि असली पत्रिकारता क्या होती है देखे कैसे रवीश कुमार हर उस व्यक्ति के मुख पर दमाचा मारते हैं जो एक समुधाय को टार्गेट करने का प्रयास करता है और लाड़ स्पीकरों की बात करता है अच्छी खबर ये है कि समाज में शांती व्यापक हो चुकी है मुर्दा शांती इतनी शांती पहले कभी नहीं महसूस की गई पता ही नहीं चल रहा था कि समाज में लोग भी रहते हैं भला हो उन नेताओं का जिन्होंने लाड़ स्पीकर बजाने के धार्मिक अधिकार को लेकर जंग छेड़ दी लाड़ स्पीकर को लेकर दो धर्मों के बीच कंपेटिशन पैदा कर दिया गया है जिससे लाड़ स्पीकर भी धर्म के अस्तित्व का एक महत्वपुन्ट प्रतिक बनता जा रहा है हर कोई अपने हिसाब से लाड़ स्पीकर लगाना चाहता है उन चौराहों पर भी जहाँ पहले भी कई दशकों से लाड़ स्पीकर लगते रहे हैं प्रशासन के इजाजत से और बच्ते रहें लोगों को याग दिलाया जा रहा है कि यहाँ loudspeaker उनके संघर्ष के बाद ही बजएगा, वो दिन दूर नहीं जब देश का हर नागरी का अपना-अपना loudspeaker लेकर चलेगा, जो loudspeaker का विरोध करेगा, अपने-अपने धर्म का विरोध ही माना जाएगा, धर्म की रक्षा में जो युवात तलवार नहीं चला सकते वे लाउट स्पीकर बांधने का काम तो करी सकते हम विश्वगरू बनने की राह पर हैं जब दिखाने से नहीं दिख रहा है तो क्यो ना ऐसा दिखाये जाये जिसमें कुछ दिखे ही ना उस असीम शक्ती की कृपा आप पर भी बरसे जिसने सडकों पर भीड छोड़ रखी है जिसके निर्देशों के पालन में भीड की शक्ती असीम हो गई हर दूसरा आदमी मुझे सलाह देता है कि न्यूस से दूर रहो सरकार से सवाल पूछना बंद कर दो किसी को फर्क नहीं पड़ता जो होना है होकर इस देश में हिंदू मुस्लिम का सिलेबस बंद नहीं होने वाला यह सिलेबस महलों में हिंदी मीडियम लड़कों को टौपर बना रहा है यह एंकर तुम समय नहीं हो बलकि तुम इस समय में आसमय हो अगर तुम्हारे शहर में समंदर का किनारा नहीं तो इस देश में अगले क्लिब में देखेंगे हम जब शोईब जमाई ने चलती डिबेट को छोड़ने का बहतरीन फैसला लिया और ऐसे गोदी चाटुकारों के मुँपर ये कसकर तमाचा है कि कोई मुस्लिम व्यक्ति इनकी डिबेट में ना जाए और ये अपनी बेस्टी खुद ही करवाते कि रहेंगे अच्राजनाही दुरगम जगते जते सब्सक्राइब दॉरेब दुम रखवारे वोद ना जारे विनुपर शोईब शोईब को लिखाए एक मैं शोईब को लिखाए इसक्रीम बहुत खूफ इसके दर्शक देख रहे हैं एनल की तरफ से ये कोशिश हुई कि ब अमन भाई त्रेंड पकड़ने के लिए स्टेशन और फ्लाइट पकड़ने के लिए और फ्लाइट का पालिट आपको फोन करके नहीं बुलाता इसका जवाब पूरे देश के सामने दीजे आपके सवाल को रिजेक्ट करता नहीं दूंगा जवाब हो गया जवाब नहीं है हाथ खड़ करो ऐसे कोई जवाब नहीं है तो हाथ खड़ करो एसे कोई बाई हाथ खड़ करो वाँ क्या एक्टिंग कर रहा है जवाब देने के लिए तो सवाल का जवाब देने के लिए तो टाइम दो गोई पूचा था कि किसी ने आजान करके तो आपको डिबेट में नी बुलाया आठ वजात खुद आया ना उन्हें पूचा ट्रेन जाते हैं फ्लाइट लेते हैं तो बिना आजान के जाते हैं खुद जाते हैं यह सिंपल सा सब्सक्राइब